Hello friends, Anoothie Astrology में फिर आपका स्वागत है। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही जो ज़रूरी टॉपिक है उस पर बात करेंगे, जो है पैसा, धनी होना। सब चाहते हैं कि हमारे पास उतना पैसा हो ताकि हम अपनी इच्छाओं को पूरा कर सकें। तो क्या आपकी कुंडली में धनी होने का योग छुपा है? आज हम इस बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि कुंडली में किस घर में क्या होने से आप धनी होने के योग बनते हैं, आपको धनी होने के योग बनते हैं। तो आइए देखते हैं फ्रेंड्स कि कुंडली में कहाँ क्या होता है जिससे आपको धन प्राप्ति होती है और आप धनी हो सकते हैं। सबसे पहले हम लगन को देखते हैं। अगर आपकी लगन यहाँ पर आपकी मेष राशि है aries, या gemini है mithun, या tula राशि है, या vrishchik राशि है, या मकर राशि है, या कुम्भ राशि है, तो आपके धनी होने के बहुत चांसेस हैं। अब हम देखते हैं दूसरे घर को। अगर आपकी नवमांश कुंडली का जो स्वामी है वो लग्न कुंडली के दूसरे घर में है तो आप धनी हो सकते हैं। इसके अलावा अगर लग्नेश मतलब जो पहले घर का स्वामी है वो आपके दूसरे, तीसरे या नौवें घर में हो तो भी आपको धन धनी होने के संयोग हैं। अगर पांचवें घर का स्वामी दूसरे घर में हो तो भी आपको धनी होने के संयोग हैं। या अगर सूर्य या गुरु दूसरे घर में बैठे हों तो भी धनी होने का योग बनता है। अब हम देखते हैं तीसरे घर से क्या होता है। अगर लग्नेश जो पहले घर का स्वामी है तीसरे घर में बैठा है, या मंगल, शुक्र या शनि, इन तीनों में से कोई भी एक प्लेनेट तीसरे घर में बैठा है तो आपको धनी होने का योग बनता है। अगर शुक्र या शनि चौथे घर में बैठे हों तो भी धन प्राप्ति के अच्छे योग बनते हैं। सूर्य या मंगल अगर पांचवें घर में हो तो भी धन प्राप्ति के अच्छे योग बनते हैं। अगर शनि छठे घर में हो तो भी धन प्राप्ति के अच्छे योग बनते हैं। सूर्य या शुक्र अगर सातवें घर में बैठा हो तो व्यक्ति के धनी होने का योग बनता है।
अगर सूर्य, शुक्र या राहु आठवें घर में बैठा हो तो भी धनी होने का अच्छा योग बनता है। देखिए, मैं हमेशा यही कहता हूँ कि राहु हमेशा खराब नहीं होता, वो बदनाम ज़्यादा है। तो राहु अगर आपके आठवें घर में है तो भी आपको धनी होने का योग है। अगर मंगल, बुध या राहु आपके नौवें घर में बैठा हो तो भी अच्छे धन प्राप्ति के योग बनते हैं। सूर्य, मंगल, गुरु, शुक्र या शनि, इनमें से कोई भी प्लेनेट अगर दसवें घर में बैठा हो तो धन प्राप्ति के अच्छे योग बनते हैं। इसी तरीके से सूर्य, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु या केतु आपके ग्यारहवें घर में हो तो धन, धनी होने का अच्छा योग बनता है। मंगल, बुध या गुरु अगर आपके बारहवें घर में हो तो भी धन प्राप्ति के अच्छे योग बनते हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। अभी तक हमने देखा कि अगर कुंडली के अलग-अलग भावों में कुछ ऐसे प्लैनेट्स बैठे हों तो उनसे आपके धनी होने का योग कैसे बनता है। अब हम देखते हैं कि कुंडली के कई भावों को मिलाकर जो योग बनते हैं उससे आपके धनी होने का योग कैसे बनता है। तो सबसे पहले है युवा योग। अगर आपके पाप ग्रह जैसे कि राहु, केतु, शनि, ये सब जो है वो आपके लग्न में और सातवें घर में बैठे हों और जो आपके शुभ ग्रह हैं यानी जैसे चंद्रमा है, गुरु है, शुक्र है, ये सब आपके चौथे और दसवें घर में बैठे हों तो वो युवा योग कहलाता है और धनी होने का संकेत करता है। ऐसे ही एक और योग है धनवृद्धि योग। इसमें ना केवल व्यक्ति धनी होता है बल्कि उसकी, उसका धन बढ़ता जाता है। vrishchik लगन वाले को अगर गुरु दूसरे घर का स्वामी है और kark राशि में नौवें घर में बैठा है तो वो धनवृद्धि योग बनाता है। दुर्घरा योग, अगर चंद्रमा के दोनों तरफ मंगल, बुध, गुरु, शुक्र या शनि हैं, इनमें से कोई प्लैनेट्स हैं, तो वो दुर्घरा योग बनाता है और ये भी व्यक्ति को धनी बनाता है। अगर आपका लग्नेश जो पहले घर का स्वामी है वो स्ट्रांग है और सेंटर में बैठा है, सेंटर के चार में से किसी घर में बैठा है और शुभ ग्रह जैसे कि मंग-, चंद्रमा है, शुक्र है, गुरु है, ये उसको देख रहे हैं लेकिन उसको कोई भी पाप ग्रह या क्रूर ग्रह नहीं देख रहा है, तो वो नवेश योग बनाता है और आपको धन प्राप्ति कराता है।
एक और योग देखिए, चतुर्मुखी योग। अगर लग्नेश यानी जो आपके लॉर्ड ऑफ एक्सेंडेंट है, लग्न का स्वामी है, और दसवें घर का स्वामी दोनों सेंटर में हो, मतलब पहले, चौथे, सातवें या दसवें घर में हो, शुक्र भी सेंटर में हो, किसके? ग्यारहवें घर के स्वामी के सेंटर में, मतलब ग्यारहवें घर से वो ग्यारहवें घर में बैठा हो या जो है वो तीसरे घर में बैठा हो या उससे सातवें घर में हो या दसवें घर में हो, तो भी चतुर्मुखी योग बनता है जो आपका धनी बनाता है। अभिनय योग, ऐसे लोग जो है वो अच्छे एंटरटेनर या अच्छे कलाकार, अच्छे स्टार बन सकते हैं। अगर पांचवें घर का स्वामी शुक्र हो जो अपनी ही राशि में बैठा हो, मतलब या तो vrishabh में हो या tula में हो, और दूसरे घर का स्वामी उसको देख रहा हो। एक है कुसुम योग। अगर गुरु लग्न में बैठे हो, सूर्य चंद्र दूसरे घर में बैठे हो और चंद्रमा सातवें घर में बैठे हो, तो अच्छे धन प्राप्ति के योग बनते हैं, व्यक्ति धनी बनता है। एक और है भाग्यवान योग। अगर चौथे घर का स्वामी नौवें घर के स्वामी के साथ हो और पांचवें घर के स्वामी के साथ हो और ये सेंटर में हो कुंडली के, मतलब पहले, चौथे, सातवें या दसवें घर में हो, तो भाग्यवान योग बनता है जो व्यक्ति को धनी बनाता है। अब देखते हैं हम विद्युत योग। अगर ग्यारहवें घर का स्वामी अपनी उच्च राशि में बैठा हो, साथ में उसके शुक्र भी हो और ये दोनों जो है वो लग्नेश के सेंटर में हो, मतलब जो लग्न का स्वामी है उससे पहले, चौथे, सातवें या दसवें घर में हो, तो वो व्यक्ति को धनी बनाता है। श्री महालक्ष्मी लोग योग। अब जैसा हम सभी जानते हैं महालक्ष्मी तो धन की देवी हैं, तो अगर पांचवें घर का स्वामी और नौवें घर का स्वामी सेंटर में हो, पहले, चौथे, सातवें या दसवें घर में हो और इनको बुध, चंद्र और गुरु देख रहे हों, तो ये महालक्ष्मी योग बनता है। व्यक्ति को काफ़ी अच्छे धन की प्राप्ति होती है। मूसल योग, यदि सारे प्लैनेट्स vrishabh, सिंह, vrishchik या कुंभ राशि में हो तो मूसल योग बनता है। और ऐसा ही एक योग है नल योग। अगर सारे प्लैनेट्स mithun, kanya, dhanu या मीन राशि में हो तो ये योग भी व्यक्ति को अच्छा धन प्राप्त कराते हैं। अगला योग जो आपको धनी बनाता है वो है गौ योग। गुरु अगर अपनी मूल त्रिकोण राशि में बैठा हो और जो दूसरे घर का स्वामी है वो गुरु के साथ हो और लग्नेश अपनी उच्च राशि में हो तो उसको गौ योग कहते हैं, वो भी व्यक्ति को धनी बनाता है। सुनफा योग, अगर शनि या मंगल या बुध या गुरु या शुक्र चंद्रमा से दूसरे घर में हो तो वो भी व्यक्ति को धनी बनाते हैं। इसी तरह एक और योग है अनफा योग। मंगल, बुध, गुरु, शुक्र या शनि अगर चंद्रमा से बारहवें घर में हो तो वो भी व्यक्ति को धनी बनाते हैं। और एक योग है गज केसरी योग। गुरु और चंद्रमा अगर कुंडली के पहले, चौथे, सातवें या दसवें स्थान में बैठे हों इकट्ठे तो वो भी गज केसरी योग बनाते हैं और व्यक्ति को धनी बनाते हैं। अब देखते हैं, देखिए कुछ नक्षत्र और योग जो आपके जन्म के समय हो वो क्या होता है। अगर एक व्यक्ति का जन्म उत्तराश उत्तराषाढ़ा, अभिजीत, हस्त, स्वाति, चित्रा, विशाखा, कृतिका, पुष्य, अश्विनी, भरणी, रोहिणी या रेवती नक्षत्र में हुआ हो तो ये भी व्यक्ति को धनी बनाते हैं। अगर व्यक्ति के जन्म के समय इंद्र इंद्र योग, हर्ष योग, शुभ योग, वृद्धि योग या शुक्ल योग या ध्रुव योग हो तो वो भी व्यक्ति को धनी बनाते हैं। अगर एक जातक का जन्म गुरु की महादशा या अंतर्दशा में हुआ हो तो वो भी व्यक्ति को धनी बनाता है। और लास्ट में अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में बुध और मंगल एक साथ किसी भी घर में बैठे हों तो वो भी व्यक्ति को धनी बनाते हैं। अगर आपका सूर्य, चंद्रमा, बुध या गुरु धनु राशि में हो, या अगर आपका मंगल मकर राशि में हो, या शुक्र मीन राशि में हो, या सूर्य मेष राशि में हो, या गुरु मेष राशि में हो, या बुध, गुरु या शुक्र ये vrishabh राशि में हो, या चंद्र सिंह राशि में हो, तो ये भी एक व्यक्ति को धनी बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज आपने देखा कि आपकी कुंडली में अगर इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन है तो वो आपको धन कमाने और अच्छा धन एकत्रित करने के अच्छे योग हैं। अब आपको किन ग्रहों पर ध्यान देना है, किन को स्ट्रॉन्ग करना है, वो इससे आप पता लगा सकते हैं। लेकिन आपको अगर मेरे से इसकी एडवाइस चाहिए, आप अपने किसी भी प्रॉब्लम के लिए वैदिक ज्योतिष के मुताबिक कोई रेमेडीज़ या उपाय चाहते हैं ग्रहों के, जो आपकी किसी भी समस्या से संबंधित हो, चाहे वो मैरिज हो, बच्चे हो, जॉब, बिजनेस, वेल्थ हो, हेल्थ हो, तो आप मुझे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। Thank you so much friends Anoothie को देखने के लिए। अनूठी को कम में वीडियोस को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thanks a lot, thank you so much.